गुद मॉर्णिंग फ्रेंड माइनम इस मोसिन सायद एंड वेलकम टू अवर उडान अकैडमी चलिए शुरू करते हैं आज हम क्या पढ़ने वाले हैं तुदे वी आर गुएंग तुटी अवर फर्स टॉपिक हिस्ट्री स्टैंडर एट एंसे रटी हाओ वेन एंवेर पार्ट टू फर्स लेशन फर्स लेक्चर हमारा हो चुका था इन दाट वी सौ दिफर्स पॉइंट हाव इंपॉर्टन साथ ठीक है अब आगे बढ़ते हैं हमारा सेकेंड पॉइंट है यह सेकेंड लेक्चर है इस टॉपिक का तो याद रखियेगा हमें कैसे देखना है कि पार्ट बन पार्ट टू इस तरह से हम कंप्लीट करते जाएंगे यह पार्ट सेकेंड है हमारा ठीक है हिस्ट्री का डेट्स मेरा यह बताया था आपको किसी इधे पर ही डिपेंड यह इवेंट अलसो इंपोर्ट अंद इन बेसी अलसो ग्रेट्ट पेंड इन इस इन एंपोर्टन 迷िक इन इस्टी तो बेन सुई डेख्ते है कि देचे है कि तरह से इंपोर्टन रॉल प्ले करते हैं ऑट व on events and issues issues subsequently the dates will also changes uh date depend on events see हमने अब तक क्या पढ़ा था कि events और देट्स जैसा कि मैंने हमने पढ़ा था कि देज देट देट संट्रिक it is called date centric that particular things were correlated or limitations criteria were there कि जिस किस दिन राजा पैदा हुआ किस दिन उसकी मौत हो गई कौन से यूद उसने जीते शादी कब हो गई so it is called date centric dates ओके लेकिन यहां पर हमने क्या देखा कि dates will change if the events are different अब मान लिजेगा कि अब different event है और different जगे है मान लिजेगे national movement इंडिया का हम देख रहे हैं उस वक्त यदि आपका फोकस चेंज होगा देखे दफोग फोकस एंड पर्सपेक्ट्व अगर हमारा फोकस चेंज है हम इंडिया का चोड़के हम उस वक्त का अगर जानके फ्रांस का यूद फ्रांस की करांती फ्रेंच रिवरुशन नैशनलिजम आप यूरोप का अगर हम पढ़ते हैं तो अटमेटिकली क्या होगा कि हमारा फिवेंटब फोलत है इसंडिया फिरेंट्य क्या पर्सपेक्ट्राइट शालिजम अब यह समझते हैं कि यह पहला इस्टॉरेंनुल प्रिटिश इंडिया रूलनवते जेनरल अब यह समझते हैं यह पहला perspective देखेगा history written by Britishers when Britishers started to write Indian history उनका देखने का perspective था अपना एक because the patriotism की बात अगर हम करते हैं nationalism nationalism मतलब क्या देश प्रेम अब Britishers के पास तो वैसा देश प्रेम नहीं रहेगा भारत के प्रती जैसा हम हमारे हम भारत माता कुछ आते हम जैसे हमारे देश के प्रती वफादार है महब्बत करते हैं वैसा perspective देखने का नजरिया तो उनका नहीं र होगा दें more focusing on their activities or their roles उनके पर्स्पेक्टिव देखे नजरिया अब उनका नजरिया क्या होगा देर रोट अब आउट अवर्ड अफ गवर्नर यह जी मतलब गवर्नर जनरल ठीक है गवर्नर जनरल के बारे में लिखेंगे अब हमारी टेक्स्ट बुक में दिये गए गए ग हमारे मांड बेटन गवर्नर जनरल नहीं थे यह लास्ट वाइस रय ओफ इंडिया थे तो हमें कैसे याद रखना है फर्स्ट ऑफिसर और सिसूसर फर्स्ट ऑफिसर और लास्ट अज़गे बारे में हमारे पास ट्रक्स्ट इस्कारि और आजीजिए हो इस साल पूरा हिस्ट्री में वही गवर्नर जनरल्स के बारे में पढ़ने वाले तो फिर से एक बार देखी कि हिस्ट्री जब ब्रिटिश ने लिखनी शुरू की वेन दे स्टार्टेड दी राइटिंग इंडियन हिस्ट्री उनका परस्पेक्टिव क्या था सिर्फ वो लिख इतियास उनके अलाव कुछ और नहीं है सिर्फ हमारा इतियास कहा तक लिमिट है गवर्नर जनरल्स टकी सीमित है उसके अलावा हमारा इतियास ने ऐसा यहां का यहां तक का परस्पेक्टिव था आई होप सो आपको यह बात क्लियर है कि हिस्ट्री डिटन भै बृतिश हिस् अब बात देखीए समझ में आए कि आपके ठीके कि जो उन्होंने जो classified किया था इंडियान हिस्ट्री को जो उन्होंने बताने की कोशिश की थी कि इंडिया की हिस्ट्री इस तरह से ऐसे और कौन-कौन सी चीज़े हैं लेकिन उसमें उन्होंने क्या किया था वो जो इंडियान जो इत्यास ने लिखा उसमें उन्होंने थोड़ी सी बी जी इंडिया के लोगों को और उनके कारियों को उनके अक्टिविटीज को नहीं दी इत्यास अगुआञर फ्यास फुक्ति हिसी अनका इतियास और अपरक्रिक्टिव था तयक है but when we write Indian history from Indian perspective a new set of date will become more important अब क्या था पाथ अब पहली चीज तो clear है कि Britishians ने history start की लिखना और उनका जो perspective था उनका सोचने और देखने का लिखने का नजरिये था वो बस उन तक था they depends on their things and their limitations and they write about them their administrative policies their governor generals Indian and Indian activity will not have any role in their writing in their history but the next step अब यहां से हम next समझते the next phase of history started when Indian historian when Indian historian started to write our Indian history जब हमारे भारत के लोग भारत के इत्यासकार भारत का इत्यास लिखने लगे and they critically examine the writing things on the basis of authentical information अब वो क्या करने वो साथ में लिखने तो लगे अब उन्होंने critically examine भी क्या जो Britishians ने इत्यास लिखा था अब वो पूरा का पूरा सच तो नहीं था विकास उनका सोचने और देखने का नजरिया अलग था लेकिन हमारा जो patriotism था हमारा nationalism था हम देश प्रेम करते थे देश प्रेमी थे तो हमने अपना इत्यास लिखना शुरू किया and what they what we did we did we show we presented the authentical evidence and proof हमने इत्यास तो लिखा हमारे इत्यास कारों ने अपना नजरिया देके इत्यास लिखना तो चालू किया और अपनी चीजों को लिखा भी और उसके लिए सबूद भी दिये जो Britishers नहीं दे पाते थे हमने उसका सबूद भी दिया हमने अपना इत्यास लिखना शुरू भी किया and we criticize the writing which British wrote about the Indian activities or anything about related our country ठीक है when we started history from Indian perspective a new set of dates will become more important अब क्या होगा अब Britishers की dates जो उन्हों बताई जो उन्होंने इत्यास बताई अब उसकी कोई जगे नहीं अब उसका कोई important नहीं because क्यों अब हमने अपना इत्यास लिखना शुरू किया हमने अपने perspective and we keep we give our perspective and our dates are important now अब क्या होगे हमारे dates important होंगे हमारे नजर यह से हमने जो इत्यास लिखा अब वो Britishers का अंग्रेजों का कुछ important नहीं रहेगा I hope so यह concept यहां तक clear है ठीक है and all dates all dates in this history book were linked to the personalities उनके जो personalities गवर्नार जेनरल उनसे ही related वो dates यहां पर दी गई है उन्होंने क्या क्या था अपना इत्यास related अपने लोगों तक ही बताया था Indian activities do their activities policies अब उसमें क्या क्या था जो Britishers ने बताया था उनके लोगों का इत्यास whatever they show their history of their rulers their making kings what they are to their activities policies achievement it was if there was nothing outside their lives or lives अब उसमें क्या था उन्होंने क्या क्या था अपने achievements अपने policies अपने administration के बारे में ही उन्होंने अपना इत्यास बताया था ठीक है ऐसा था मान लिजेगा वो इत्यास Britishers ने ऐसा बताया था जैसे इंडिया में उसके अलावा कुछ नहीं है there is nothing apart from their history अगर आपको इंडिया का history जानना if you wants to comes to know the Indian history that means that it is only the limitation boundaries or criteria barriers only दे गे हो so this is the Indian history but that's things are changed due to the Indian historian they started to write Indian history according to their our Indian perspective okay clear Britishers focus on their things Indian perspective Indian historian means what Britishers focus over there वो क्या करते थे अपनी चीजों पर ही focus करके चीजों को लिखते थे and the Indian perspective one more time Indian perspective Indian historian give important to Indian activities and dates अब Indian historian ने क्या किया भारती इतिहास कारों ने इतिहास लेखन शास्त्रों ने जो इतिहास को लिखते थे historian they critically examine and narrate the story they critically examine the events अब critically उन्होंने examine किया events को घटनाओं को तथ्यों के आधार पर on the basis of authentical information तथ्यों के आधार पर and they started to write and they started to present our Indian history किस तरह से on the basis of Indian activities भारत के जो लोग थे उनके रूल उनकी भूमी का और उनके कारियों को बताया गया उसमें importance दी गई एक different perspective हमने देखा इतियाज का ब्रिटिश का था और different perspective फिर उसके उससे निकल के हमारा भारत का perspective आ गया ठीके देखते हैं इसमें कुछ points चूटे हैं क्या okay all points we cover here यह हमारा आज का second point था इस lesson का second topic था second unit मान लिजे का part second lecture ठीके I hope so सभी को यह lesson समझ में आया होगा आप थोड़ा सा remind करके देखिए pause करके देखिए and try to note down the important points whatever and go through the text book start to maintain the notes make your own notes okay thank you thank you very much have a nice day take care of yourself your family thank you very much bye bye